बोपाल और इंदोर में लगातार कोरोना पॉजिटीव की संख्या बढ़ने से आश्ठा नगर की दोनों सीमाओं पर पुलीस ने सुरक्षा कड़ी कर दी हैं जिसे कोई भी संक्रमीत व्यक्ति नगर में प्रवेश्णा कर सकें सीहोर एस पी काफी समय तक अपने अमले के साथ मोजूत रहें जिले की सीमाओं पर एक चेक पोस्ट बना दिया गया है जहां प्रतियेक वाहन की जाज की जा रही है एवं उनकी जानकारी ली जा रही है हलाकि जिले में लोकडाउन उनका पालन शुरुआत से किया जा रहा है लेकिन हाल ही में आसपास के छेत्रों में लगातार बढ़ रही मरीजों की संख्या से परशास्तन किसी भी तरह का रिस्क नहीं ले रहा है इंदोर और भुपाल में लगातार कोरोना से पीडित मरीजों की संख्या बढ़ते देख आश्टा में पुलिस ने सुरक्षा और बढ़ा दी है आश्टा से आई बिए नाइन के लिए मुहम्मद सादक की रिपोर्ट सर आज हम देख रहे हैं आप घंटो से जो आश्टा की बढ़र है दौलत पूर घाटी वहां पे आप बेठे हुए थे क्या मामला है सर वैसे तो दोस्त सभी बाड़ों से लगातार जा रहा हूं पर अगर हमें छोटी सी भी को सूचना मिलती है तो हम उसको तज़िक करते है कि सुचना मिलने पर मैंने अभी अपने जित्ते भी बाडर देवास लगे हूए चाहे वो भूपालपुरा बाडर हो या सिदी गज़ा बाडर हो या दोलगपुरा बार सभी पर सब्रक्त चेकिंग लगवा दिये और यह चेकिंग पुरी राथ जारी रही है ता कि कि सुच सरकल से प्रधानमंती जी multiplied अपेल की है की वाफस लोगडाउन तीन मही तक बड़ा हुआ है इसको लेकर पुलिस ठीसन की क्या तायरिया है को या हुए पुरा है की जैसे पूरा है कि आमनों से अब नभी सेंसे अमिर्ज के जाओ यहां से एक जसने से खारने परमानी मुक्री मंधी पर करेता से अभीयां इस फ 누्हय चप्र सब्सक्राइब पर आधकर में को स tidak कर दो तो इसके लिए कानुनी प्रावधन का प्रोग करके उनके वर्तमान में जो नेगेटिव आएंगे तो कि जो पॉलिटीव राइसे ने पायगा है उनको गए परियाप तब्रों में बस इतना ही बने रहे हमारे साथ मैं हूँ आपके साथ साथ नासी